जय श्री राधे। दिवाली पूजा में ना करें ये सात गलतियां, माँ लक्ष्मी हो जाएंगी रुष्ट। अगर माँ लक्ष्मी को आपको प्रसन्न करना है तो ये तीन काम जरूर करें। वीडियो को एंड तक देखिए, बहुत ही जानकारी वाली वीडियो है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, पेज को फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिए, एक लाइक कमेंट जरूर कीजिए। दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी और गणेश भगवान की पूजा की जाती है, तो पूजा के दौरान कुछ बातों का खास ख्याल रखना चाहिए, तभी माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सकता है। तो जानिए दिवाली पूजा से पहले और दिवाली पूजा के दौरान हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इस वर्ष दिवाली 12 नवंबर यानी रविवार के दिन पूरे देश भर में धूमधाम से सेलिब्रेट की जाएगी। तो दिवाली का त्योहार यानी रोशनियों का त्योहार है, खुशियों का त्योहार है। दिवाली का इंतजार हर किसी को बड़ी बेसब्री से होता है। तो दिवाली के त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। मान्यताओं के अनुसार दिवाली के दिन बहुत शुभ होता है। इस दिन माँ लक्ष्मी और गणेश भगवान की पूजा की जाती है। लोग विधि विधान से इनकी पूजा और आराधना करते हैं। हर घर में इनकी पूजा पाठ की जाती है। तो दिवाली में नियम अनुसार पूजा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और अपनी कृपा दृष्टि सदा आपके ऊपर बनाए रखती हैं। घर में सुख और समृद्धि आती है, धन दौलत की कोई भी कमी नहीं रहती। हालांकि ये तभी संभव है जब आप दिवाली की पूजा के समय कुछ गलतियां करने से बचें। लोग जानकारी के अभाव में दिवाली पूजा के दौरान छोटी-मोटी गलतियां कर देते हैं कि जिससे उन्हें पूजा का उचित फल प्राप्त नहीं होता है। बहुत से लोग पूजा पाठ करते हैं, हमें इसका फल प्राप्त नहीं होता, उनसे कुछ ना कुछ गलतियां भी होती हैं। तो ऐसे में ये जान लेना जरूरी है कि दिवाली पूजा के समय हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। दिवाली पूजा में क्या करें और क्या ना करें, आइए अब हम इस बारे में जानते हैं। दिवाली के दिन पूजा करने का एक विशेष ही महत्व होता है। ऐसे में पूजा स्थल और घर की साफ सफाई करना बेहद ही जरूरी होता है। मान्यता है कि लक्ष्मी जी उसी घर में प्रवेश करती हैं जहां पर साफ सफाई होती है। ऐसे में पूजा के दिन घर और पूजा स्थल को जरूर आप साफ करें। पूजा स्थल पर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश जी की मूर्ति का मुख पूरब दिशा में हो और पूजा करने वाला अपनी पीठ उत्तर की तरफ करके बैठे।
पूजा में चांदी के सिक्के, कमल के फूल आदि जरूर रखें। इसमें घर में खुशियां, सुख, समृद्धि और सौभाग्य आता है। ये चीजें हमें ध्यान देनी चाहिए पूजा पाठ के समय। दिवाली के दिन घर में कोई भी पुराना और कबाड़ा सामान ना रखें, ये अशुभ होता है वास्तु के हिसाब से भी। खराब घड़ी, टूटी बोतल, शीशा, फटे पुराने कपड़े, अन्य कबाड़ के सामान जिन्हें आप सालों से इस्तेमाल नहीं कर रहे, उन्हें दिवाली के दिन घर जरूर बाहर निकाल दें, पहले ही निकाल दें। दिवाली के दिन कुछ भी ऐसा न बनाएं कि जिससे माँ लक्ष्मी नाराज हो जाएं। खान पान का विशेष ध्यान रखें। भूल कर भी दिवाली के दिन मांस, मछली, शराब आदि का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि माँ लक्ष्मी इन चीजों से रुष्ट होती हैं। आप दिवाली की रात को पूजा के समय भूल कर भी फटे पुराने कपड़े ना पहने, इस दिन नए वस्त्र पहने। यदि आप ऐसा करते हैं तो उन्हें तुरंत बदल दें। दरअसल फटे और पुराने कपड़े दरिद्रता की निशानी माने जाते हैं। पुराने फटे कपड़े पहनने, पहनना वैसे भी अशुभ होता है, तो पूजा के समय रंगों का भी ध्यान रखें। इस रात काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। शुभ रंग पहने, लाल, हरे, गुलाबी, पीले, इस तरह के कलर उस दिन आप पूजा के समय पहने। दिवाली के दिन कोशिश करें कि अपने घर में ही रहें। पूजा करने के बाद कहीं भी बाहर ताला लगाकर न जाएं। बहुत से लोग ताला लगाकर घूमने चले जाते हैं। पूजा के समय पूरे घर को रोशन करें, दीपकों से जगमगा दें, किसी भी कोने में अंधेरा ना रहे। घर की सारी खिड़कियां, दरवाजे खोल दें ताकि लक्ष्मी जी का प्रवेश हो सके। घर बंद करके थोड़ी देर के लिए रिश्तेदारों या पड़ोसियों के यहाँ दिवाली की बधाई देने के लिए जाना भी हो तो घर में लाइट्स जलती रहने दें, अंधेरा ना करके जाएं। रात को लाइट बंद ना करें, दरवाजे बंद कर लें, खिड़कियां बंद कर लें सोते समय, लेकिन लाइट उस दिन सारे घर की खुली छोड़ दें। कहते हैं माँ लक्ष्मी सबके घर का निरीक्षण करने आती हैं। दिवाली के दिन देर रात तक ना सोते रहें, ऐसा करना अशुभ होता है। उस दिन नाखून काटना, शेविंग करने से भी बचना चाहिए। एक दिन पहले ये सारे कार्य आप कर सकते हैं। पूजा के लिए गणेश भगवान जी की मूर्ति खड़ी मुद्रा में न लाएं, बैठी मुद्रा में लाएं। सूंड उनकी दाईं तरफ हो, इसका भी आप ध्यान रखें। पूजा में लाल रंग के फूल इस्तेमाल करें। दिवाली की पूजा की शुरुआत गणेश जी की पूजा से करें। पहले दिवाली में गणेश जी की ही पूजा की जाती है। दिवाली की पूजा करते समय ना तो जोर से ताली बजाएं और ना ही ऊंचे आवाज में आरती गाएं। मान्यता है कि लक्ष्मी माँ को अधिक शोर शराबा पसंद नहीं है, इससे वो रुष्ट हो जाती हैं। मध्यम स्वर में जैसे हम बातचीत करते हैं ऐसे। विष्णु जी के बिना लक्ष्मी जी की पूजा अधूरी होती है, अधूरी मानी जाती है। ऐसे में उनकी पूजा अकेले ना करें। पूजा करने के बाद पूजा स्थल को खाली या अंधेरा करके न छोड़ें। यहाँ रात भर दीपक जलता रहना चाहिए। माँ लक्ष्मी जी गणेश जी के सामने दीपक जरूर जलता रहना चाहिए। इसके लिए पर्याप्त मात्रा में दीपक में तेल डालें, घी का इस्तेमाल करें। कोशिश करें कि पूजा के लिए दीपक थोड़ा आप बड़े साइज का ले लें कि जिससे वो पूरी रात उसमें तेल डालकर छोड़ दें तो वो जलता रहे। ये मैंने आपको कुछ छोटी-छोटी जानकारियां दी कि जिन्हें आप ध्यान में रखकर पूजा पाठ के समय अपनी पूजा पाठ को सफल बना सकते हैं। आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी आपके घर में आगमन करें, आपकी हर मनोकामना को वो पूरी करें। जय माता की।